Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
आइए चलिए देखते हैं कि भारत यानी इंडिया को किस प्रकार से इसका मैप बनाया जाएगा। सबसे पहले यहाँ भारत के मुकुट यानी जम्मू कश्मीर से शुरुआत करेंगे। तो देखिए कुछ इस प्रकार से बनाएंगे ऐसे, और यहाँ पर थोड़ा सा भाग इस प्रकार से निकाल कर ऐसे करते हुए आगे की ओर आएंगे। यहाँ पर थोड़ा सा पार्ट इस प्रकार से निकालेंगे और यहाँ पर नेपाल के पार्ट को काटते हुए आगे की ओर जाएंगे। यहाँ पर सिक्किम का पार्ट इस प्रकार से निकालेंगे और आगे अरुणाचल प्रदेश के पार्ट के लिए इस प्रकार से काटते हुए ऐसे काटिए और यहाँ पर मिजोरम का पार्ट इस प्रकार से करते हुए यहाँ पर थोड़ा सा आगे बढ़ के और यूं समझ लीजिए कि हम बांग्लादेश के पार्ट को यहाँ पर बना रहे हैं, तो ऐसे करते हुए बांग्लादेश के पार्ट के लिए ऐसे करते हुए बना लीजिए। यहाँ पर इस प्रकार से आइए। अब यहाँ पर इतना तो पार्ट बन गया। इसके बाद यहाँ से हम शुरुआत करेंगे। यहाँ से इस प्रकार से काटते हुए थोड़ा सा नीचे आइए और ऐसे बनाते हुए राजस्थान को बना लीजिए। राजस्थान को बनाते हुए यहाँ पर थोड़ा सा भाग बाहर की ओर निकालेंगे ऐसे। यहाँ पर ऊबड़ खाबड़ बनाएंगे और यहाँ से इस प्रकार से ऐसे काटिए और यहाँ पर गुजरात का पार्ट बना लेंगे। तो गुजरात का पार्ट कुछ इस प्रकार से बनाएंगे यहाँ तक, और उसके बाद नीचे आते जाएंगे, थोड़ा सा कर्व करते हुए इस प्रकार से नीचे दक्षिण भाग तक आएंगे। अब यहाँ पर इस प्रकार से थोड़ा सा भाग यहाँ पर निकालेंगे ऐसे और आगे की ओर बढ़ेंगे। अब यहाँ पर इस प्रकार से यहाँ तक के पार्ट को बना लीजिए और यहाँ से इस भाग को ऐसे घुमाते हुए ऐसे करके मिला लीजिए। तो ये पूरी तरह से भारत का मैप तो नहीं बना, लेकिन हाँ कुछ कुछ भारत का मैप ही बना है। तो बिल्कुल हम डिक्टो तो नहीं बना सकते हैं, कोई भी नहीं बना सकता है, लेकिन हाँ अगर इस प्रकार से भी आप बनाकर यहाँ बीच में अगर आप भारत लिख भी देते हैं तो ये भारत का मैप कहलाएगा। भारत का मैप आप चाहें तो ऐसे करके इस प्रकार से बना लीजिए या अपने वे में कुछ भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए हम एक और भारत का मैप इस प्रकार से बनाने जा रहे हैं, तो ऐसे भी आप करके इस प्रकार से बना लीजिए, इस प्रकार से, और यहाँ का पार्ट इस प्रकार से निकालिए, ऐसे करके देखिए इस प्रकार से भी आप करके ऐसे भी बना सकते हैं। तो इस प्रकार से भी अगर आप बना लेते हैं तो भी ये भारत ही कहलाएगा। स्ट्रक्चर तो पूरा इसी प्रकार से बनाइए, बेशक आपका डायग्राम थोड़ा बहुत ऊपर नीचे या दाएं बाएं हो, लेकिन वो दिखना चाहिए कि हाँ आपने भारत बनाया है। भारत बनाने का मतलब ये नहीं है कि आपने इस तरह से बना दिया और लिख दिया कि ये भारत है, तो नहीं, ये नहीं कहलाएगा, ये गलत है। तो इस प्रकार से नहीं, आपको स्ट्रक्चर तो बनाना पड़ेगा। भूगोल के एग्जाम में जब भी आपसे कोई प्रश्न भारत पर या विश्व के मैप पर करता है या विश्व के बारे में कोई भी चीज़ें दिखानी हो या भारत में कोई चीज़ दिखानी हो तो आपको मैप बनाना पड़ेगा। बिना मैप बनाए आपको नंबर भी नहीं मिलेगा और मैप बनाना बहुत ज़रूरी है, चाहे भारत का हो या विश्व का हो। आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही अच्छा इम्प्रूव होगा और उतना ही अच्छा उभर कर आएगा। और भूगोल की परीक्षा में विश्व का मैप और भारत का मैप जितना आप बना सकते हैं उतना बनाइए और इससे ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आपको मिलेंगे। जितना भी हो सके आप भारत के मैप और विश्व के मैप की प्रैक्टिस करिए।